आज का हमारा टॉपिक है RT-PCR। इसकी फुल फॉर्म है reverse transcriptase PCR। Most popular technique अभी तक की। हम कोरोना से तो फैमिलियर हैं ही। कोरोना के लिए कौन सा टेस्ट करवाया जाता है, कौन सा टेक्निक परफॉर्म करवाई जाती है? RT-PCR। है क्या RT-PCR समझते हैं। ये डीएनए है। डीएनए से क्या बनता है? डीएनए भी बनता है। डीएनए से डीएनए बनने की जो प्रोसेस होती है उसे कहा जाता है डीएनए रेप्लिकेशन। और इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को परफॉर्म करने के लिए किस तरह के एंजाइम्स यूज़ में आते हैं, जिनमें ये खास बात होती है डीएनए डिपेंडेंट, जो डीएनए पे डिपेंड हो और क्या हो, डीएनए पॉलीमरेज हो। डीएनए से आरएनए भी बनता है, डीएनए से आरएनए भी बनता है, डबल हेलिकल फॉर्म से सिंगल हेलिकल फॉर्म भी बनती है। ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस कहलाती है ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन। और इसे बनाने वाले एंजाइम्स में क्या खास बात होती है, वो होते हैं DNA dependent, DNA dependent RNA polymerase. मतलब डीएनए से तो डिपेंड होंगे और क्या होंगे, आरएनए पॉलीमरेज। यहाँ पे क्या थे, डीएनए से डिपेंडेंट थे और थे भी क्या, DNA polymerase. But reverse transcriptase क्या है, डीएनए से आरएनए को तो हमें पता चल गया कि ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, बट आरएनए से फर्दर वापस से अगर हमें डीएनए चाहिए तो ये प्रोसेस कहलाती है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और इसे जिस तरह के एंजाइम्स बनाते हैं वो होते हैं आरएनए डिपेंडेंट। आरएनए डिपेंडेंट, देखिए आरएनए इससे डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, क्योंकि बनाते क्या हैं, डीएनए पॉलीमरेज। इन शॉर्ट इन्हें बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, क्रिप्टेज। ये मतलब कि आरएनए से डीएनए बनाने की जो प्रोसेस होती है वो प्रोसेस होती है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। एंजाइम ये होंगे और इन शॉर्ट इन्हें ये भी बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज।
आरएनए से डीएनए बनाने पर जो हमें डीएनए की कॉपीज़ मिलेगी वो हम रखेंगे पीसीआर में और फर्दर उसका एम्पलीफिकेशन करेंगे। ये ही ओवरऑल टेक्निक है RT-PCR की। अब हम इसे थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने वाले हैं कि RT-PCR कैसे परफॉर्म करते हैं लैब में। ये हमारे पास है सेल, ये हमारे पास है सेल। सेल से हमें क्या आइसोलेट करना है? सबसे पहले आइसोलेट करना है आरएनए। आरएनए isolation, आरएनए को आइसोलेट करना है। बट इसमें भी मुझे क्या चाहिए? mRNA। इसमें भी मुझे mRNA चाहिए इस टेक्निक को आगे फर्दर कंटिन्यू करने के लिए। अब मुझे इतने सारे आरएनए में से mRNA कैसे मिलेगा? तो अब मैं इसके लिए परफॉर्म करती हूँ क्रोमेटोग्राफी कॉलम वाली। कुछ इस तरह से पढ़ाई थी मैंने, इसमें था रेजिन। अब मुझे क्या चाहिए था? मुझे चाहिए था mRNA। तो मैं यहाँ Oligo dT का सीक्वेंस कोट करूँगी, मतलब ये इतना बाहर नहीं निकल रहा, ये यहाँ पर लेबल किया है मैंने। किसका है? Oligo dT का लॉन्ग सीक्वेंस। अच्छा, ये मैंने Oligo dT ही क्यों यूज़ किया mRNA को एक्सट्रैक्ट करने के लिए? जो mRNA होता है, मतलब कि डीएनए से हमें मिलता है आरएनए। आरएनए का एक टाइप है mRNA। इस mRNA पे कुछ मॉडिफिकेशंस होते हैं। इसका जो थ्री प्राइम एंड होता है उस पर पॉली ए सीक्वेंस होते हैं, और हम जानते हैं कि A pair with T, G pair with C, इनकी बेस पेयरिंग होती है। तो हमें चाहिए mRNA। mRNA के लिए हमने क्या किया कि Oligo dT के सीक्वेंस रेजिन पर कोट किए, ताकि जितने भी mRNA है ये सीक्वेंस ये हमें मिल जाए, ये वाले। देन ये जो आरएनए जो मैंने आइसोलेट किया है वो मैंने इसमें पोर किया।
रिज़ल्ट क्या होगा, जितने भी बाकी टाइप के आरएनए होंगे, टीआरएनए, आरआरएनए या फिर और भी कोई अगर प्रोटीन आ गया हो तो वो एक्सट्रैक्ट आउट हो जाएंगे। लेकिन जितने भी mRNA है वो यहाँ पे एफिनिटी शो करेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे Oligo dT की लॉन्ग चेन सीक्वेंस को कोट किया हुआ है, ये कोट किया हुआ है, तो जितने भी mRNA हैं वो यहाँ पे अटैच हो जाएंगे। अब मुझे पता चल गया कि ये जो हमें मिला था वो हमारा डिज़ायर सैंपल नहीं था, बट यहाँ पे हमारा डिज़ायर सैंपल अटैच हो चुका है। तो अब हमें ये चाहिए। अब ये हमें चाहिए तो हमें क्या करना होगा, इस कॉलम में डिस्टिल वाटर का flow करना होगा। Distil water, distil water, distil water के flow से क्या होगा, जितने भी mRNA सीक्वेंस है, जितना भी mRNA है, मैंने बोला mRNA है, वो हमें मिल जाएगा, या यूँ कह लो कि पॉली ए सीक्वेंस हमें मिल जाएंगे। mRNA मिल गया। अब क्या करेंगे, इस पूरे कंप्लीट mRNA को, इस mRNA को हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन PCR में रख देंगे। तो ये जो सिंगल हेलिकल स्ट्रक्चर है RT-PCR के थ्रू, RT-PCR के थ्रू ये डबल, इस तरह से हमें इसका कॉपीज मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये थी रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस।